37-3 रेलवे डिजल इंजन, इंजिनियरिंग का एक चमतकार है जिसने परिवाहन में करांदी ला दी, इलाके और समय को चनौती देते हुए अनगिनर टनमाल और यात्रियों को महादवीब के पार ले गया, इसकी कहानी सक्ति प्रगती और यहां था कि रोमांस के असपर्स की भी है, डिजल लोकोमोटीब के बीच 19-20 सदी में आंत्रिक दहन इंजन के अविसकार के साथ बोए गये थे, जर्मन इंजिनियरिंग रुडोल्फ डिजल ने 1892 में अपनी इसी नाम के इंजन का पेटेंड कराया, जो उस समय के भाप इंजनों का आधिक हुसल और स्वक्ष विकल्प था, हलाकि रेल यातरा की मार्गूफ के अनुसारी से अपनाना चुनाती पुन साबित हुआ, पहला सफल पर्यास 1906 में स्विश लोकोमोटीब फ्योरे के साथ हुआ, हलाकि यह मात्र असी अस्व सकती की थी, फिर भी इसने अधिक सकती साली मशीनों के लिए मार् दसक तक एलको और जन्रल इलेक्टिक जैसे अमेरिकी दिगजो, सैकरो अस्व सकती वाले डीजल इंजनों का उत्पादन कर रहे थे, जो धीरे धीरे अमेरिकी रेल मायक पर भाप इंजनों की जगा ले रहे थे, उन्हें सो तीस यह दसक में डीजल लोकोमोटीब के वास्तविक ब्रिधी देखी गई, भाप की तुन्ना में इसके फायदे निर्विवाद थे, तेज द्वरन उच इरधन दक्षता आसान रख रखाओ, या पानी या कोईले के लिए रुके बिना खड़ी ढलानों और लंबी दूरी तै कर सकते थे, बिनकारकों ने परिचाल और इंधन दक्षता सैनिको और अपूर्ती के परिवहन के लिए महत पुन्ध था, जिससे भारी तार्किक चुनलतियों का सामना करने में इसकी दक्षता साबित हुई, यूद के बार डीजल इंजनों ने अपना अथक सफर जारी रखा, नए छेत्रों पर विजाय प्राप और नियंतरन जैसी नए तेक्निकों ने दक्षता और अखर्षन में सुधार किया, जिकने वायू गति किया, के खिचाओ को कम किया, जिससे उच गति की अनुमती मिली, डीजन लोकोमोटिव की कहानी सिर्फ पुरूबल के बारे में नहीं है, या उन अंगिरत वेक्तियों क जिन्हों ने इन मसीनों को डिजाइन किया, निर्मान और संचालन किया, इंजिनियरिंग जिन्हों ने प्रोधोकी की सिमाओ को आगे बढ़ाया, या अंत्रे की जिन्हों ने उन्हें गुनगुनाते रखा और परमचारियों को परसिक्षित किया, जिन्हों ने अपना तक माल डुलाई करता है और दूर दराज के समुदायों को जोरता है और ओरियेंट एक्सप्रेस जैसे प्रतिष्टित यात्राओं को संचालित करता है डीजल लोकमोटिव की कहानी अभी खतम नहीं हुई जैसे जैसे दुनिया जलवाई परिवर्तन से जूच रही है मिश्चित हो रहा है कि इस यांत्रिक चमतकार की गरगराहाट आने वाले वर्सों तक घाटी और मैदानों में गुंजती रहे